प्रिय विद्यार्थियों, आज कक्षा बारह का hindi sahitya का राजस्थान बोर्ड की तरफ से पेपर आयोजित किया गया था और पेपर अच्छे स्तर का था और कोरोना काल को दृष्टिगत रखते हुए इस बार का जो पैटर्न है वो काफ़ी बच्चों को लाभान्वित करने वाला था। तो आइए इस प्रश्न पत्र को आज हल करते हैं। सभी प्रश्न के करने अनिवार्य थे और उत्तर पुस्तिका में उनके उत्तर लिखने थे। और ख़ास बात इसमें यह ध्यान रखनी थी, उसके जो प्रश्न के जो आंतरिक खंड है, जैसे पहले प्रश्न के छः आंतरिक खंड है तो छः प्रश्नों के उत्तर है वो एक ही बार में लिखने थे। ये आपको स्पष्ट निर्देश दे रखा था। अब हम पहला जो प्रश्न था उसकी बात करते हैं। पहला प्रश्न था एक अपठित गद्यांश के बारे में था और अपठित गद्यांश जो कि भारतीय संस्कृति के बारे में ये बताया गया था, कुछ जानकारी दी गई थी और इसमें से कुछ प्रश्न पूछे गए थे और इनके हमें उत्तर बताने थे। तो इसका जो पहला जो प्रश्न था वह इसके शीर्षक से संबंधित था। तो पहला प्रश्न है उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक। तो गद्यांश को पढ़ने पर आपको बड़ा आसानी से लग गया होगा कि यह भारतीय संस्कृति के बारे में बताया गया है, तो इसका सही उत्तर विकल्प द, भारतीय संस्कृति। दूसरा प्रश्न है मनुस्मृति में धर्म के कितने लक्षण बताए गए हैं। इसमें स्पष्ट दिया गया है धर्म के दस लक्षण और इसका विकल्प स सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न है श्रीमद् भगवद गीता में देवी संपदा वालों के लक्षणों में पहला स्थान किसे दिया गया है। यह भी स्पष्ट लिखा हुआ था, पहला स्थान अभय को दिया हुआ है। चौथा प्रश्न है रघुवंश में किस कुल के राजाओं के गुण बताए गए हैं। तो इसमें विकल्प दस सही उत्तर है, रघुकुल के राजाओं के गुण बताए गए हैं। अनुकूल शब्द का विपरीतार्थक शब्द है, यानी कि विलोम शब्द है। अनुकूल का विलोम शब्द है प्रतिकूल, ब विकल्प इसका सही उत्तर है। छठा प्रश्न था भारत में किस पर विशेष बल दिया गया है। तो गद्यांश के आधार पर जो इसका विकल्प द सही उत्तर है, संस्कृति के आंतरिक अंगों पर विशेष बल दिया गया है। तो यह तो एक गद्यांश के बारे में छह प्रश्न। और अब है प्रश्न संख्या सात से बारह तक पद्यांश के बारे में। ये एक अपठित पद्यांश आपको दे रखा था। बार बार आती है मुझको मधुर याद बचपन तेरी, गया ले तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी। इस तरह का ये जो अपठित है आपके लिए वह पद्यांश था। सबसे पहले जो इसका जो पहला प्रश्न है वो है उपयुक्त पद्यांश का उचित शीर्षक क्या है। तो इसका सही उत्तर है बचपन के बारे में यहाँ पर बताया गया है, द सही है।
अगला प्रश्न है, बचपन में क्या नहीं होता था, इस पद्यांश के आधार पर हमें बताना था। तो अ, ब और द ये तीनों ही इसमें वर्णित है और स विकल्प यानी कि पुरुषार्थ ज्ञान का मोह, यह इस गद्यांश के आधार पर इसका सही उत्तर है। अगला है, मधुर शब्द का विलोम शब्द है। तो यहाँ पर जो शब्द दे रखे हैं शहद, शर्करा और मीठा, ये मधुर के पर्यायवाची हैं। तो हमें ध्यान रखना था, इसका विलोम शब्द लिखना था। तो इसका जो सही उत्तर है वो कटु था, स। दसवां प्रश्न था, छुआछूत किसने जानी, पंक्ति का अर्थ हमें बताना था। तो इसमें गद्यांश के आधार पर अर्थ है छुआछूत को नहीं जानते थे। ग्यारहवां प्रश्न है, अंगूठा चूसने को किसके समकक्ष माना गया है? तो इसका सही उत्तर है दूध के कुल्ले करने के समकक्ष। द सही उत्तर है इसका। और बारहवां प्रश्न है, आंसू शब्द का तत्सम शब्द बताइए, यानी कि इसको संस्कृत में क्या कहते हैं, तत्सम, संस्कृत शब्द इसका क्या है? तो आंसू के लिए अश्रु शब्द है। द विकल्प इसका सही उत्तर था। अब है प्रश्न दो में रिक्त स्थान दे रखे हैं, इसके आंतरिक खंड छह है। इसमें जो पहला दे रखा है विकल्प, पहला जो प्रश्न दे रखा है, वाक्य का अर्थ पढ़ने के साथ सहज समझ आ जाए वहाँ प्रसाद गुण होता है। गुण तीन है और इसमें प्रसाद गुण यहाँ इसका उत्तर है। काव्य के रसास्वादन में बाधा पहुंचाने वाले तत्व कहलाते हैं काव्य दोष। तीसरा प्रश्न है, गीतिका छंद के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती है, तो इसमें 26 मात्राएं होती है। छंद में लघु वर्ण का संकेत चिन्ह एवं गुरु वर्ण का संकेत चिन्ह है, तो यह तो था लघु का और यह है गुरु का। अलंकार मुख्य रूप से प्रकार के होते हैं। मुख्य रूप से अलंकार दो प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। हालांकि तीसरा भेद भी माना गया है उभयालंकार, लेकिन आपको यहाँ पर पूछे गए हैं मुख्य रूप से पूछे गए हैं, तो इस आधार पर कह सकते हैं कि मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। छठा प्रश्न था, एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार होने पर अनुप्रास अलंकार होता है। तो ये थे रिक्त स्थान। अब हम आगे बढ़ते हैं जो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न थे उनके बारे में। रूपक अलंकार की परिभाषा लिखिए। तो परिभाषा आप, आपने याद कर रखी होगी और वही परिभाषा आपको लिखनी थी, मैं बता भी देता हूँ। जहाँ उपमेय का उपमान में अभेद रूप से आरोप किया जाता है वहाँ रूपक अलंकार होता है। आप यदि यहाँ एक उदाहरण लिख देते हैं तो और बेहतर हो जाता है। मानवीकरण अलंकार का एक उदाहरण लिखना था इसमें, तो परिभाषा लिखनी थी, सिर्फ उदाहरण लिखना था, दो पंक्तियाँ आपको लिखनी थी, तो आप इसमें लिख सकते थे।
बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तारा घट उषा नागरी, यह इसका उदाहरण है। तीसरा प्रश्न था, जनसंचार के माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन सा है? तो इसका उत्तर है प्रिंट या मुद्रित माध्यम। चौथा प्रश्न था, समाचार की शुरुआत में प्रयुक्त होने वाले दो ककार लिखिए। तो आपको यहाँ पर बताया गया है शुरुआत में, हालांकि इसके छह ककार हैं और उसका जो क्रम है वो है क्या, कौन, कहाँ, कब, क्यों, कैसे। तो आपने यदि कोई भी लिख दिया तो उसे सही मान लिया जाएगा। आपको दो ककार लिखने थे इसमें, क्या, कौन लिख देते तब भी काम चल जाता, कहाँ, कब, क्यों, कैसे, जो भी लिखा आपने लगभग आपका सही मान लिया जाएगा। अगला प्रश्न है, विशेष लेखन की सूचनाओं के स्रोतों में से किन्हीं दो के नाम लिखिए। तो यहाँ पर विशेष लिख लेखन में जो के जो स्रोत हैं उनके दो नाम लिखने थे, विशेष लेखन के प्रकारों के नाम नहीं लिखने थे। तो जो स्रोत हैं वो हैं शब्दकोश हैं, पुस्तकें हैं, एनसाइक्लोपीडिया हैं, विशेषज्ञों के लेख हैं, इनमें से कोई भी आप दो लिख देते तो चल जाता। अगला प्रश्न है, प्रसाद के प्रसिद्ध नाटक से कार्नेलिया का गीत लिया गया है, किस नाटक से? तो चंद्रगुप्त से लिया गया है। अगला प्रश्न है, दूसरा देवदास कहानी में मन्नू की बुआ का नाम क्या था? तो मन्नू की बुआ का नाम पारो था। अगला प्रश्न है, निराला को कविता के क्षेत्र में नए प्रयोग का प्रवर्तक माना जाता है। तो उन्होंने मुक्त छंद का प्रवर्तक माना जाता है निराला को। भरत ने बचपन में राम की कृपा के, की कैसी रीति देखी? तो भरत ने राम के बारे में बचपन में जो देखा, जो काव्य में बताया गया है वो है कि वे अपराधी पर भी कभी क्रोध नहीं करते थे और वे कभी अप्रसन्न नहीं होते थे। दसवां प्रश्न है, कविता के प्रमुख तत्व कौन से है? तो कविता के प्रमुख तत्व शब्द, संकेत चिन्ह, काव्य शैली है। ग्यारहवां प्रश्न है, कैसे लिखें कहानी पाठ के आधार पर बताइए कि कथानक के आमतौर पर कौन कौन से भाग होते हैं। तो कथानक के जो भाग हैं वो हमें लिखने थे इसमें। तो कथानक के भाग तीन होते हैं, इसमें तीन भाग हैं, प्रारंभ, मध्य और अंत। बारहवां प्रश्न है, नाटककार को नाटक लिखते लिखते समय सबसे पहले किसका चुनाव करना पड़ता है? तो सबसे पहले समय के बंधन का चुनाव करना पड़ता है कथानक के बाद में। ये थे अति लघुत्तरात्मक प्रश्न और आशा है आप सबने पेपर अच्छी तरह से हल किया होगा। और शेष जो खंड ब में दे रखे हैं लघुत्तरात्मक प्रश्न जिनकी सब सीमा चालीस इत्यादि है, ये भी आपने अच्छी तरह से किए होंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। और पेपर बहुत ही ईजी था, आपको इसमें शब्द सीमा का ध्यान रखना था और जो गलतियां हैं वो कम से कम करनी थी आपको।
सप्रसंग व्याख्या का भी आपको ये ऑप्शन में अथवा में दे रखे हैं, आपको जो अच्छी लगती लगी होगी वही आपने की होगी। और यहाँ पर पद, पद्यांश के बाद गद्यांश भी दे रखा है। और ख़ास तौर से जो ये इक्कीसवां प्रश्न है निबंध के बारे में, निबंध आपको महत्वपूर्ण निबंध है, आपको गुरुजी ने बताई होंगे। और कोरोना काल जो पिछले सत्रों में जिसके हम भुगत भोगी हैं, तो वो इस बार ज़रूर आपके पाठ्य पाठ्यक्रम में को प्रभावित कर रहा था और वही आपके शीर्षक है वो इस निबंध के रूप में आ गया है, कोरोना काल नई चुनौतियाँ। यदि मैं प्रधानाचार्य होता, काल्पनिक था। और कंप्यूटर क्रांति जो अभी बदल रहा है उसके बारे में और पर्यावरण संरक्षण के बाद समय की मांग, इसके संबंध में आपको लिखना था। उम्मीद है आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर करें।